पवई क्षेत्र में झमाझम बारिश होने से कृषि उपज मंडी पवई में धान खरीदी केंद्र पवई के बाहर रखी खरीदी हुई धान व किसानों की धान भीग गई है। साथ ही कृषि उपज मंडी के जलभराव भी हो गया है, जिसको देखते हुए पवई एसडीएम रचना शर्मा तहसीलदार दीपा चतुर्वेदी ने दोपहर में कृषि उपज मंडी पवई का निरीक्षण किया और करही केंद्र में पवई के समिति प्रबंधक खुशीराम चौधरी की घोर लापरवाही और मनमाने तरीके से धान पड़ी है और किसानों को परेशान किया जा रहा है।
खरीदी केंद्र करही में समिति प्रबंधक चौबे जी और वहां का बाबू सुनील कुमार साहू की घोर लापरवाही चल रही है। मनमानी तरीके से धान खुले में पड़ी है और किसानों को परेशान किया जा रहा है और यहाँ का प्रशासन मौन है। इसका कौन जिम्मेदार होगा? मौके पर उन्होंने पवई समिति प्रबंधक को खरीदी गई धान का परिवहन व धान को ढककर न रखने के लिए फटकार लगाई एवं खुले में रखी धान को जल्द परिवहन तथा ढककर रखने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही वह उन किसानों से भी मिली जिनकी धान कई दिनों से कृषि उपज मंडी परिसर में रखी है और एसएमएस न आने के कारण तुलाई नहीं हो पा रही है। अचानक कृषि उपज मंडी में एसडीएम के पहुंचते ही हड़कंप मच गया। सभी गीली धान की बोरियों को ढकने व सीलने में लग गए। उन्होंने कड़े शब्दों में कहा कि कृषि उपज मंडी में लापरवाही बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी, जिससे किसानों को कोई परेशानी उत्पन्न न हो सके। उन्होंने बताया कि लापरवाही करने वाले पवई समिति प्रबंधक एवं कंप्यूटर ऑपरेटर को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। INBCN news के लिए जनपद पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।